नेक्स्ट अगर हम बात करें, दो हाफ सेल दे रखा है, ठीक है, इसका रिडक्शन potential दे रखा है, ठीक है, इन दोनों से हमें galvanic cell बनानी है। तो आप जानते हैं कि जिसका रिडक्शन potential ज़्यादा, ठीक है, तो अब point minus point seven six और माइनस पॉइंट वन थ्री, ठीक है, तो आपको पता है इसमें कौन ज़्यादा होगा, इसमें आपके ज़्यादा होंगे माइनस पॉइंट वन थ्री, ठीक है, तो माइनस पॉइंट वन थ्री ज़्यादा है, यानी कि वो आ, उसका रिडक्शन होगा, ठीक है। जैसे फोर्थ स्टेटमेंट है इलेक्ट्रोड ऑफ हाफ सेल इतना सर्व्स एज cathode, ठीक है, तो वहां पर रिडक्शन होगा, और माइनस पॉइंट सिक्स वाला anode की तरह काम करेगा, जो कि आपका बी वाले में लिखा है, ठीक है, तो सेकंड और फोर्थ आपका सही हो जाएगा।